नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं SHASHAANK SINGH आप सबके बीच एक नए टॉपिक के साथ। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारा आज का टॉपिक है CORAL REEFS, जिसे हम हिंदी में प्रवाल शैल श्रेणियाँ, प्रवाल भित्तियाँ या मूंगा चट्टानें भी कहते हैं। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि हम आज क्या-क्या कवर करने वाले हैं। आज हम देखेंगे CORAL REEFS की डेफिनेशन यानी कि परिभाषा, इनकी विशेषताएं, CORAL BLEECHING, कितने तरह के CORAL REEFS पाए जाते हैं, भारत में इनकी स्थिति और CORAL REEF से ही संबंधित एग्जाम्स में आने वाले क्वेश्चंस जो कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तरह से इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। डेफिनेशन के साथ शुरुआत करेंगे। Coral reefs are large underwater structures composed of the skeletons of colonial marine invertebrates called corals. The coral species that build reefs are known as hermatypic or hard corals because they extract calcium carbonate from seawater to create a hard, durable exoskeleton that protects their soft sac-like bodies. समुद्र के भीतर स्थित चट्टानें जो प्रवाल द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से निर्मित होती हैं। ये चट्टानें छोटे जीवों की बस्तियां होती हैं जिन्हें हम CORALS कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। Coral polyps, the animals primarily responsible for reef building, can take many forms: large reef building colonies, graceful flowing fans, and even small solitary organisms. Because of the diversity of life found in the habitats created by corals, reefs are often called as rainforest of the sea. Coral polyps जो इन जीव छोटे जीवों की बात कर रहे थे जिनकी ये बस्तियां होती हैं, वो कभी-कभी एक सिंगल इकाइयों में पाई जाती हैं और कभी-कभी इतनी बड़ी कॉलोनी बना लेती हैं कि वो अपने आप में एक द्वीप या आइलैंड बना लेती हैं। इसका एक बेहतरीन एग्जाम्पल लक्षद्वीप है, जो एक CORAL आइलैंड है, वो इन्हीं छोटे-छोटे जीवों से मिलकर के बना हुआ है। और ये CORAL REEF जो होते हैं ये फ्लोरा फौना को काफ़ी मदद करते हैं फलने फूलने में, इसीलिए इनको rain forest of the sea यानी कि समुद्र का वर्षावन भी कहा जाता है। इसमें diversity of flora and fauna बहुत ज़्यादा होती है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे और हम देखेंगे CORAL REEFS की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स यानी विशेषताएं क्या-क्या होती हैं। पहली विशेषता शैलो वाटर, उथला पानी। गहरे पानी में ये मर जाते हैं, इनको एक डेफिनेट टेम्परेचर, एक डेफिनेट सैलिनिटी और एक डेफिनेट प्रेशर चाहिए होता है जिस पे ये CORAL REEFS जो होती हैं वो बिल्डअप होती हैं। अगला है reef building corals have symbiotic relationship with photosynthetic algae called zooxanthellae which live in their tissues. Symbiotic relationship का मतलब जब दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म एक दूसरे के साथ रहते हैं, सहजीवन कहते हैं इसे हिंदी में।
एक फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण करने वाला एल्गी यानी कि शैवाल जिसका नाम जूजैंथली है, वो इनके साथ रहता है और उसके CORALS के साथ उसके सिम्बायोटिक रिलेशन होते हैं। The coral provides a protected environment and the compound zooxanthellae need for photosynthesis. Coral जो होता है वो इस जूजैंथली को एक एनवायरनमेंट देता है जिसमें वो प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस कर सके और अपना खाना बना सके और अच्छी तरीके से पनप सके। और इसके एवज में in return the algae produces carbohydrates that the coral uses for food as well as oxygen. The algae also helps remove waste from the corals. Since both partners benefit from association, this type of symbiosis is called mutualism. <clears throat> जैसा कि हम पिछले में देख रहे थे, पिछली स्लाइड्स में, जूजैंथली को CORALS ने एक अच्छा ENVIRONMENT दिया फोटोसिंथेसिस के लिए और उसके बदले में ये एल्गी कार्बोहाइड्रेट प्रोड्यूस करते हैं जो कि इन CORALS के लिए एक भोजन का रूप में होता है और ये इन CORALS को ऑक्सीजन भी देते हैं। इतना ही नहीं, ये CORALS के वेस्ट मटेरियल जो होता है उसको भी बाहर निकालने में मदद करते हैं। जैसा कि हमने देखा कि इससे एल्गी को भी फ़ायदा हो रहा है इस सिम्बैट, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में और CORALS को भी। तो ऐसे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप को हम म्यूचुअलिज्म कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, म्यूचुअलिज्म कहते हैं। आगे बढ़ेंगे। Deep sea corals live in much deeper और colder oceanic waters and lack zooxanthellae. Deep sea corals take in plankton and organic matter of the much of their energy needs. Deep sea corals जो होते हैं, जैसा कि हमने देखा कि अभी CORALS जो होते हैं वो उथले पानी में होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि सारे ही CORALS उथले पानी में होते हैं। कुछ CORALS यानी कि डीप सी CORALS उन्हें कहते हैं, वो काफ़ी गहरे और ठंडे पानी में पाए जाते हैं, लेकिन उनमें जूजैंथली नहीं होता। सीधा सा इसका रीज़न है क्योंकि नीचे जूजैंथली को फोटोसिंथेसिस करने के लिए लाइट और ENVIRONMENT नहीं मिलेगा, इसलिए वो जूजैंथली को लैक करते हैं वहाँ पे डीप सी CORALS. और जबकि जूजैंथली है नहीं तो उनको अपना भोजन बनाने के लिए वो प्लैंकटन को इनटेक करते हैं। समुद्री सतह पर पाए जाने वाले प्लैंकटन्स या फिर, अ, डीप वाटर्स में पाए जाने वाले प्लैंकटन्स को वो इनटेक करते हैं और जो बचा हुआ ऑर्गेनिक मैटर होता है, अ, मरीन ऑर्गेनिजम्स का, उसको भी वो अपनी एनर्जी के लिए यूज़ करते हैं। आगे हम देखेंगे conditions required for coral reefs, यानी कि the condition which are responsible for the growth of these coral reefs, जिनमें ये CORAL REEFs बहुत अच्छे तरीके से पनपे, ग्रो करें। तो हम पहली कंडीशन देखेंगे, वो है The temperature of the water should not be below 20 degree Celsius. The most favorable temperature for the growth of coral reefs is between 23 degree Celsius to 25 degree Celsius. The temperature should not exceed 35 degree Celsius. मतलब CORAL जो सबसे बढ़िया पनपते हैं वो होते हैं 23 डिग्री से लेकर के 25 डिग्री सेल्सियस तक के बीच में। अगर पानी का टेम्परेचर 20 डिग्री से कम या 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है तो उसमें CORALS के पनपने के चांसेस लगभग लगभग समाप्त हो जाते हैं। और यदि CORALS पहले से हैं और उस पानी का टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस से कम होता है या 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है तो ये CORALS के मरने की संभावना भी प्रकट करते हैं। अगला पॉइंट है, Corals can survive only under saline conditions with an average salinity between 27% to 40%. जैसा भी मैं आपको पिछले स्लाइड में बता रहा था कि CORALS के पनपने के लिए एक definite salinity, temperature, depth, pressure चाहिए होता है, तो उसका ही एक पॉइंट कि इन ये सैलिनिटी यानी कि नमक के कण जो पानी मौजूद होते हैं वो 27% से लेकर के 40% तक के बीच में होने चाहिए। 27 से कम या 40 से ज़्यादा में CORALS को पनपने में दिक्कत होती है। Coral reefs grow better in shallow water having a depth of less than 50 metre. The depth of water should not exceed 200 metre. जैसा कि हमने पिछले स्लाइड में देखा था कि CORALS को पनपने के लिए उथले पानी की आवश्यकता होती है, यहाँ पे उसको स्पेसिफिक ढंग से बताया गया है कि वो उथला पानी 50 मीटर से नीचे नहीं होना चाहिए और 200 मीटर के ऊपर नहीं जाना चाहिए। आगे देखते हैं बेनिफिट्स, हमें CORAL REEFs इकोसिस्टम से क्या-क्या बेनिफिट होते हैं। Coral reefs protect coastlines from storm and erosion, provide jobs for local communities and offer opportunities for recreation. They are also a source of food and new medicines. Coral reefs coastline को स्टॉर्म, तूफानों से, चक्रवातों से और सॉइल इरोजन से बचाती हैं। ये लोकल कम्युनिटीज़ जो वहाँ की होती हैं उनको जॉब भी प्रोवाइड करती हैं। और जैसा कि हम लोगों ने पहले की स्लाइड्स में देखा था कि यहाँ पे फ्लोरा फौना बहुत ही ज़्यादा फलता फूलता है, तो वहाँ से नए तरीके के मेडिसिन्स और दवाएँ और खाना हमें प्राप्त होता है। आगे हम देखेंगे कि इन CORAL रीफ के इकोसिस्टम्स को क्या-क्या थ्रेट्स यानी कि किनसे इनके इकोसिस्टम को खतरा है। Coral reef ecosystems are severely threatened. Some threats are natural such as disease, predators and storms. Other threats are caused by people including pollution, sedimentation, unsustainable fishing practices and climate change, which is raising ocean temperatures and causing ocean acidification.
कुछ तो मान लीजिए नेचुरल प्रोसेसेस होते हैं जिस पे हम कंट्रोल नहीं कर सकते, जैसे कि कुछ डिजीज़ेज आ गई, कुछ इन्वेजिव स्पीशीज़ आ गए जिन्हें प्रेडेटर यहाँ पर लिखा गया है, या फिर कुछ तूफान या चक्रवात में Corals डिस्ट्रॉय हो गए। लेकिन जो हम कंट्रोल कर सकते हैं और जिनसे इनको सबसे ज़्यादा खतरा है वो है threats caused by pollution, caused by sedimentation, unsustainable fishing practices, और ये सारी आंथ्रोपोजेनिक हैं, मतलब इन सब का जो सोर्स है वो है मनुष्य। जैसा कि आपने यहाँ पर देखा कि क्लाइमेट चेंज का भी एक है, और सिंस क्लाइमेट चेंज इस समय का हॉट टॉपिक है, तो हम अपने कभी भी हमें आंसर लिखना हुआ क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड तो हम ये भी डाल सकते हैं क्लाइमेट चेंज से coral रीफ और इनके इकोसिस्टम को क्या-क्या खतरा हो सकता है। जैसा कि यहाँ पे इन्होंने लिखा है climate change which is raising ocean temperatures. जैसा कि हमने अभी पिछले स्लाइड में देखा कि अगर 35 डिग्री सेल्सियस से ओशन का टेम्परेचर बढ़ जाता है तो वहाँ पर पे वहाँ पर coral reefs पनप नहीं सकते, और, अ, उनका जब ये टेम्परेचर बढ़ रहा है तो सैलिनिटी पे भी इफेक्ट पड़ेगा, तो सैलिनिटी का भी जब इफेक्ट पड़ेगा तो 27% या 40% से इस ब्रैकेट के बाहर वो सैलिनिटी गई तो भी coral रीफ इकोसिस्टम को दिक्कत होगी। और इसी टेम्परेचर के राइजिंग बढ़ने से और, अ, सैलिनिटी के घटने बढ़ने से ओशन एसिडिफिकेशन होता है। आगे हम देखेंगे CORAL BLEECHING क्या होती है। CORAL BLEECHING describes situation in which coral appears to turn white. जैसा कि हम यहाँ पे क्लियरली इस फोटोग्राफ में देख सकते हैं, ये जो वाइट कलर पिगमेंट्स हमें दिख रहे हैं ये Corals हैं। जैसा कि हमने स्टार्टिंग में जो Corals की फ़ोटोज़ देखी थी वो काफ़ी कलरफुल थे, लेकिन CORAL BLEECHING की वजह से यहाँ पे ये Corals वाइट हो चुके हैं। ये ऐसा क्यों होता है ये भी देखते हैं। This happens when coral polyps expel zooxanthellae. Without the algae, the coral polyps are mostly clear, allowing you to see through to their white skins beneath. This results in a bleached appearance. जैसा कि हम बिल्कुल देख सकते हैं यहाँ पर। CORAL BLEECHING is not necessarily a death sentence. If stress conditions are elevated in time, the corals may take on new algae and return to a healthy state. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पर आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए। CORAL BLEECHING अगर किसी CORAL में होती है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो CORAL मर चुका है या फिर वो फिर से हेल्दी स्टेट में आ नहीं सकता। ये टेम्प्रेरी फेनोमेना होता है। अगर फ्यूचर में कभी भी Corals को नए एल्गी मिलते हैं तो वो उनके साथ वही सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में आकर के ये Corals हेल्दी स्टेट में वापस आ सकते हैं। तो CORAL BLEECHING is not the death sentence for them, it is a temporary phenomena. Next up is classification of these coral reefs. Basically these coral reefs are of three types: barrier reefs, ATOLLS and FRINGING REEFs. जहाँ पे जो आप फोटो देख रहे हैं ये एक बैरियर रीफ की फ़ोटो है।
Barrier reefs are extensive linear reef complexes that parallel shore and are separated from it by a lagoon. At their shallowest point, they can reach the water surface, forming a barrier to navigation. Barrier reefs जो होती हैं समुद्र तट से थोड़ी दूर हटकर पाई जाती हैं, जिससे कि इन और तट के बीच में छिछले लगून पाए जाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो बीच में ये वाटर बॉडी टाइप्स चीज़ है, ये लगून है। ये कोस्ट लाइन हुई यहाँ पर, और ये हुआ रीफ की कोस्ट लाइन, और बीच में ये water body that is lagoon. The Belize Barrier Reef are the second largest in world behind Australia Great Barrier Reef. याद रखिएगा, सबसे बड़ी जो बैरियर रीफ है वो ऑस्ट्रेलियाज ग्रेट बैरियर रीफ है, उनके बाद बेलीज बैरियर रीफ जो साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका के बीच में कंट्री है, मेक्सिको से लगते हुए बेलीज, वहाँ पे पाया जाता है ये। आगे देखते हैं। Palk Bay, situated in the southeast coast of India, Palk Bay is separated from the Gulf of Mannar by the Mandapam Peninsula and the Rameshwaram Island. India के साउथ ईस्ट यानी कि दक्षिण पूर्वी कोस्ट पर श्रीलंका की तरफ पाक बे पाया जाता है और गल्फ ऑफ मन्नार से ये मंडपम पेनिनसुला और रामेश्वर आइलैंड से अलग क्या होता है। अगला है Gulf of Mannar. Situated around a chain of 21 islands, the Gulf of Mannar lies between Tuticorin and Rameshwaram at a stretch of 140 kilometers. These 21 islands form a part of Mannar Barrier Reef, which is 140 kilometer long and 24 kilo, 25 kilometer wide. Gulf of Mannar भी साउथ ईस्टर्न कोस्ट पे, जैसा कि अभी हमने देखा, श्रीलंका की तरफ ही ये भी पाया जाता है और इस 21 आइलैंड्स का एक समूह है। ये आप देख सकते हैं गल्फ ऑफ मन्नार और ये पाक बे साउथ ईस्ट, यहाँ पे रामेश्वरम, पाक स्ट्रेट। तो जस्ट इन केस अगर कभी क्वेश्चन आता है तो नॉर्थ टू साउथ अरेंज करने के लिए सबसे नॉर्थ में पाक स्ट्रेट है, उसके बाद पाक बे, फिर southern most Gulf of Mannar. आगे बढ़ते हैं, Andaman and Nicobar Islands. They are situated at the southeastern part of the Bay of Bengal and consist of 350 islands, of which only 38 are inhabited. These islands extend southward from the Irrawaddy Delta of Burma to the Arakan Yoma range. Andaman Nicobar के बारे में थोड़ी जानकारी। ये आइलैंड जो है 350 आइलैंड का एक समूह है, जिनमें सिर्फ 38 यानी कि 38 आइलैंड्स पर लोग रहते हैं।
आगे बढ़ते हैं। Gulf of Kutch. The Gulf of Kutch is situated in the northern part of Saurashtra Peninsula. These reefs are of fringing type and are about 170 kilometer long and 75 kilometer wide at the mouth. Due to the mud deposit on various coral reefs, these coral reefs are in highly degraded conditions. Gulf of Kutch Saurashtra peninsula में आता है और यहाँ पर जो रीफ पाई जाती है वो FRINGING REEF टाइप है। यहाँ पर जैसा हमने देखा था सिल्टेशन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से जो रीफ्स की कंडीशन है वो बहुत ही बुरी होती जा रही है। अगला Lakshadweep island. Lakshadweep is the only island where we can find ATOLLS in India. The Lakshadweep Islands, which lies scattered in the Arabian Sea, are situated at about 225 km to 450 km from the Kerala coast. The islands, covering an area of 32 km square, consist of 36 tiny islands, 12 ATOLLS, 3 reefs and 5 submerged banks, with lagoons occupying about 42 square, 4200 square kilometer. Due to warm, humid climate of these islands, the temperature of the water varies between 28 to 31 degrees Celsius, with salinity ranging from 34% to 37%. Since Lakshadweep India के हिसाब से CORALS के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा जानकारी जो आपको पढ़नी पड़ेगी। लक्षद्वीप आइलैंड जो है वो अरेबियन सी में पाया जाता है, केरला कोस्ट से करीब 225 से 450 किलोमीटर दूरी पर। ये आइलैंड टोटल बत्तीस सौ बत्तीस किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ, जिसमें 36 छोटे आइलैंड्स, 12 ATOLLS, 3 reefs और 5 डूबे हुए सबमर्ज्ड बैंक्स हैं। यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो बहुत ही ह्यूमिड है, गर्म है और इसकी वजह से यहाँ पे टेम्परेचर वेरिएशन भी काफ़ी होता है। 28 से 31 के बीच में टेम्परेचर रहता है, जिसकी वजह से सैलिनिटी भी हैम्पर होती है। 34% और 37% के बीच में यहाँ पर सैलिनिटी बनी होती है। Reef types found in India. Bharat में कौन कौन सी रीफ टाइप्स कहाँ पे पाई जाती हैं, अब उसको हम लिस्ट वाइज देख लेंगे। FRINGING REEF जो है वो Gulf of Mannar, Gulf of Kutch, Andaman Nicobar में पाई जाती है। ओशनिक ATOLLS जैसा कि हम लोगों ने पहले भी देखा है, सिर्फ और सिर्फ Lakshadweep. Platform reefs Gulf of Kutch, barrier reefs Andaman and Nicobar. Snowflake corals, ये एक तरह के CORALS ही होते हैं। आइए पढ़ते हैं। Carichoa risii, also known as snowflake coral, is an invasive species discovered recently by the scientists of the off coast of Thiruvananthapuram and Kanyakumari. These fast-growing species were found at the depth of 10 meter of Kovalam in Thiruvananthapuram and at the depth of 18 meter of Inayam in Kanyakumari.
स्नोफ्लेक CORALS को हम कैनेखोवा रिसी भी कहते हैं। हाल ही में इनको तिरुवनंतपुरम और कन्याकुमारी के कोस्ट पर ढूंढा गया साइंटिस्ट के द्वारा। और मज़े की बात, जैसा कि हमने देखा था कि CORALS जो होते हैं वो 50 मीटर से कम की गहराई में नहीं हो सकते, लेकिन जो तिरुवनंत में को ये खैरिखोवा रिसी यानी कि स्नोफ्लेक CORALS पाए गए हैं वो 10 मीटर की ही गहराई पर हैं और कन्याकुमारी में वो अठारह, अठारह मीटर की गहराई पे पाए गए हैं। और ये इन्वेजिव स्पीशीज़ है तो इनकी वजह से आने वाले हमारे जो नेटिव CORALS हैं उनको घाटा होता है। अब हम देखेंगे कि प्रीलिम्स में कैसे क्वेश्चंस CORAL से पुटअप किए जा सकते हैं अलग-अलग एग्जाम्स में। पहला question, how have coral reefs environments been described? जी हाँ, एकदम सही, rain forest of the sea यानी कि समुद्रों का वर्षावन। अगला question, what causes coral bleaching? Options, oil spill, cyclones, high water temperature, acid rain. इसमें होगा आंसर हाई वाटर टेम्परेचर, क्योंकि इसकी वजह से ही ओशन एसिडिफिकेशन होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है what are coral polyps. Coral polyps क्या है? ऑप्शंस हैं मिनरल्स, एनिमल्स, प्लांट्स, फंजाई। तो जैसे कि हमने इसकी डेफिनेशन में देखा था, coral polyps are marine invertebrates animals. So इसका आंसर होगा coral polyps are animals. Complete answer will be would be marine invertebrates. Okay, तो आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो है which two countries have the largest area of coral reefs. जो ऑप्शंस आएँगे उन कंट्रीज़ में से किन दो कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा एरिया है CORAL REEFs का? आपके ऑप्शंस हैं Indonesia and Australia, Australia and Thailand, Australia and New Zealand, Indonesia and Thailand. तो इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया एंड थाईलैंड। आगे बढ़ते हैं। अब ये हम देखेंगे कि मेंस में किस तरह के क्वेश्चन CORAL रीफ से पुटअप किए जा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हो सकता है, what do you understand by coral bleaching, discuss the factors responsible for destruction of corals. Coral bleaching हमने अपनी स्लाइड्स में देखी कैसे होती है, क्या होती है, क्या-क्या उसके फीचर्स होते हैं, और हमने ये भी देखा है कि CORALS को किन-किन चीज़ों से खतरा है, इंक्लूडिंग ह्यूमंस। इनको हमें ढाई सौ वर्ड में लिखना है। जो भी साथी इन्हें लिख करके हमें भेजना चाहते हैं वो भी प्लीज़ शेयर कर सकते हैं अपने आंसर्स। तो आज का सेशन यहीं तक। उम्मीद करता हूँ आप लोगों से इससे काफ़ी मदद मिलेगी। फिर मिलेंगे जल्दी ही एक नए टॉपिक के साथ। खुदा हाफिज़, बाय।